How to fix
Samsung On7 Prime,
auto rotate not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस में auto rotate screen problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों ऑटो रोटेट यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, मान लीजिए दोस्तों आप यहाँ पे ऑटो रोटेट को ऑन करते हैं, ठीक है, ऑटो रोटेट को आप यहाँ पे ऑन करते हैं और उसके बाद भी दोस्तों आप यहाँ पे अपने मोबाइल को रोटेट करने की कोशिश कर रहे हैं, रोटेशन काम नहीं कर रहा है। अगर दोस्तों ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है आपके डिवाइस में तो आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है फिक्स हो जाएगा, ठीक है।
Samsung A eight plus,
वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं।
Samsung Note eight, Samsung J seven Next, Samsung Galaxy On Max, Samsung J five Pro, Samsung J seven Pro, Samsung Z Fold, Samsung Galaxy S eight, Samsung C seven Pro, Samsung J two S, Samsung J one,
चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर ऑटो रोटेट काम नहीं कर रहे तो आप अपने डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए एंड then अपना सेटिंग को दोबारा से इनेबल करके देखिए, ठीक है, इनेबल करके देखिए।
Samsung A seven, Samsung A five, Samsung C nine Pro, Samsung Galaxy On Next, Samsung Galaxy On eight, Samsung J five Prime,
अगर आपका ऑटो रोटेट काम कर जाते हैं तो ठीक है, अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों अगर सेम प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों नेक्स्ट सॉल्यूशन करना होगा। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन पे दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है,
Samsung J seven Prime, Samsung Z two,
तो आप दोस्तों अपने रिसेंट बटन पे क्लिक करें।
Samsung Note seven,
रिसेंट बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जितने भी आपके एप्लीकेशंस ऑन है उनको आप क्लोज़ कीजिए, क्योंकि दोस्तों कभी-कभार क्या होता है हमारे डिवाइस में जो जायरो होते हैं वो लॉक हो जाते हैं, ठीक है, तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम आते हैं।
Samsung Note seven, Samsung Galaxy On seven Pro, Samsung Galaxy On five Pro, Samsung S seven Active, Samsung J three Pro,
तो आप अपने रिसेंट ऐप्स को ऑफ कर दीजिए, ठीक है, सारे के सारे रिसेंट ऐप क्लोज़ कीजिए।
Samsung S seven Edge, Samsung S seven,
क्लोज़ करने के बाद दोस्तों दोबारा से रीचेक करके देखिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है।
Samsung A nine Pro,
अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर उसके बाद भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जाइए दोस्तों अपने मोबाइल की सेटिंग पे,
Samsung Note five, Samsung A nine, Samsung Galaxy J three.
स्क्रॉल डाउन करते हुए दोस्तों जाइए जनरल मैनेजमेंट के ऑप्शन पर and then reset option select कीजिए और रीसेट ऑल सेटिंग पर जाके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए। अपना पैटर्न यहाँ पे भर दीजिए, पैटर्न पासवर्ड जो भी आपने सेट किया हुआ है स्क्रीन लॉक पे, उसको ऐड करने के बाद सारे सेटिंग रीसेट हो जाएगा। तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है, ऑन कीजिए अपना पोर्ट्रेट मोड को, यानी कि ऑटो रोटेट। ऑन करने के बाद दोस्तों दोबारा से चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम, ठीक है। बाय एनी चांस अगर दोबारा से प्रॉब्लम आ जाते तो सिंपली जाइए सॉफ्टवेयर अपडेट में, जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिए। जैसे ही दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम भी उसी वक्त फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप ऑटो रोटेट के इस प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.